बाई और बेहनों मुझे ये भी बताया गया है कि हार के डर से पीजेडी जूट और अप्पाएं फैला रही है वो कह रहे हैं कि भाजपा आएगी तो पूरी योजनाई बन कर देगी ओरी सागे मेरे भाईयों बेहनों ये मोदी है मेरे शब्द लिख करके रखिये हम कभी भी योजनाई बंद नहीं करते अगर हम बंद करते हैं तो प्रस्टाचार बंद करते हैं दलाली बंद करते हैं और दलालों को बंद करते हैं और भाईयों बहनों यहां पर मैं सोच रही सकता था पराजय के डर के कारण बोखला हुए लोग गुन्दा गिर्दी करने वालों का अपराधियों का भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं एक बार हमें मोका दीजिए सब हम ठिकाने पर ना लाए तो मुझे कहना अभी दो दिन पहले यहां खोरदा में हमारी पार्टी के युवा साथी मंगुली जेना की हत्या कर दी गई है गुन्दों ने अपने हाथ से सत्ता जाते देख कर ही बॉखला हट में यह अपराध किया है वो अभी से चौकिदार से डरने लगे है भायो बहनों इस गुन्डाराच से भी ओली साको मुखत नहीं करना है कि आपको सुक्सानती चाहिए कि नहीं चाहिए बैं बेटियों की सलामती चाहिए कि नहीं चाहिए आप मुझा बताइए ऐसे लोगों से निपटने की ताकत किसमें है कौन कर सकता है कौन कर सकता है कि अरे आपका एक भोट कर सकता है एक बार मुझे मोखा दे दीजिए आप देखिए मैं मंगुली जेना के परिवार के प्रती अपनी संबेदना अव्यक्त करते हुए उनको ये भरोसा देता हूं कि बीजेपी के प्रतेकार करता हूं कि भरोसा देता हूं कि यहां सरकार बनने के बाद गुनेगारों को कड़ी से कड़ी सजाद मैं उडिशा की राज़ानी से पूरे राज की जनता को ये भी कहना चाहता हूँ कि मोदी हमेशा उडिशा की जनता के साथ खड़ा है और आप भाईयों भरोसा कीजिए ये मोदी आपके साथ खड़ा है बीजेडी के गुंड और अपरादियों से दरने की कोई जरूरत नहीं है मेरे साथ बोलिये राज सरकार बदलीबा अधरकार राज सरकार बदलीबा अधरकार राज सरकार राज सरकार राज सरकार रा जब सरकार ओड़ी साथ राज में परिवर्तन का मन बना चुके है